तो जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है Vikas teaching academy YouTube channel पर। दोस्तों जूनियर ऐडेड शिक्षक भर्ती प्रैक्टिस सेट्स नंबर पाँच आपके सामने है। दोस्तों ये जो है अनिवार्य विषय जो है सामाजिक अध्ययन, सामान्य ज्ञान व समसामयिक एवं तार्किक घटनाएं जो अनिवार्य विषय है पचास नंबर का जो आएगा उसका दोस्तों प्रैक्टिस सेट्स नंबर पाँच है। तो आप लोग ये प्रैक्टिस सेट्स प्रैक्टिस कर सकते हैं, वीडियो पॉज करके उसके बाद आप लोग जो है आंसर मिला सकते हैं। मैं आपको आंसर बताऊंगा। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग जो क्या है ये प्रैक्टिस सेट्स वीडियो को पॉज करके दे दीजिए, फिर आप लोग जो है यहाँ पर आंसर मैच कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरीके से आपको डेली पचास प्रश्नों की सीरीज विज्ञान, सामाजिक विज्ञान व गणित की आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी दोस्तों। और अगर आपने जो प्रैक्टिस करनी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाते हैं, जिससे latest update, latest practice sets, latest video आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं कि समसामयिकी घटना एवं तार्किक जो है ज्ञान जो है, देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न है कि भारतीय गणितज्ञ जिन्हें हाल ही में गणित का प्रतिष्ठित माइकल एवं सील्ड होल्ड हेल्ड पुरस्कार 2021 का विजेता घोषित किया। तो फटाफट आप लोग आंसर बताइए अगर आप लोगों को पता है तो। यहाँ पर ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा क्या, निखिल श्रीवास्तव। जो निखिल श्रीवास्तव हैं इनको क्या है <clears throat> यह पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है भारतीय गणितज्ञ का पुरस्कार। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा फर्स्ट सही हो जाएगा, निखिल अग्रवाल। अगला देखिए, संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामले U N D E S A के जनसंख्या विभाग द्वारा जारी इंटरनेशनल माइग्रेशन 2021 रिपोर्ट के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों कौन सा यहाँ पर कथन सही होगा? देखिए प्रवासी के रूप में भारतीय लोग सर्वाधिक रूप से यूएई में रह रहे हैं, बिल्कुल सही है। प्रवासियों के मामले में भारत दूसरे स्थान पर, ये दोस्तों नहीं है, ये गलत है। मैक्सिको के सबसे अधिक लोग जो है दूसरे देश में रहते हैं, ये भी गलत है दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन सिर्फ हमारा ए सही है, तो यहाँ पर option A is the right, क्या केवल एक। अगला बात कर लें तो उस न्यायमूर्ति का नाम बताइए, उस न्यायमूर्ति का नाम बताइए जनवरी 2021 में जो ब्रॉडकास्टिंग, जो B C C C broadcasting content complaints council, दोस्तों इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है कि पहली महिला चेयरपर्सन थी। तो पहली महिला इसकी चेयरपर्सन कौन थी? तो पहली महिला इसकी चेयरपर्सन थी कौन दोस्तों? गीता मित्तल। गीता मित्तल ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अगला है अमेरिकी नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए जो बाइडेन जो है छियालीसवें राष्ट्रपति हैं, बिल्कुल सही है। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार थे, बिल्कुल सही है दोस्तों। 2019 से सॉरी 2009 से 17 तक यह उपराष्ट्रपति भी रहे, बिल्कुल सही दोस्तों। तो यहाँ पर हमारे तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी सही होगा, वन टू और थ्री दोस्तों तीनों यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर क्या है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिमी डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर के न्यू मदार न्यू रेवाड़ी का हाल ही में उद्घाटन किया। न्यू मदार किस राज्य में है? दोस्तों न्यू मदार किस राज्य में है? तो न्यू मदार जो है हमारा किसमें है? गुजरात में है, उत्तर प्रदेश में है, महाराष्ट्र में, राजस्थान में। किसमें है दोस्तों? फटाफट आप लोग बताइए। तो न्यू मदार हमारा क्या है? राजस्थान में है। तो ऑप्शन यहाँ पर क्या सही होगा हमारा? फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, राजस्थान। अगला देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने धन के तत्काल लेन देन की प्रणाली आरटीजीएस को अब वर्ष के सभी दिन 24 घंटे के लिए शुरू कर दिया। आरटीजीएस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों आरटीजीएस के संबंध में कौन सा कथन सही है? देखिए आरटीजीएस का होता है real time gross settlement full form होता है। तो पहला तो देखिए गलत होगा क्योंकि यहाँ पर है रियल ट्रांजैक्शन ग्रॉस। अब पहला गलत हो गया। आरटीजीएस से न्यूनतम दो लाख की लेन देन की जा सकती है, ये बिल्कुल सही है। तीसरा क्या है? आरटीजीएस प्रणाली में अधिकतम राशि की लेन देन की कोई सीमा नहीं, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा क्या सही हो जाएगा? दूसरा और तीसरा, यहाँ पर option B is the right answer. अगला है कि भारत ने हाल ही में एम आर एस एम का सफल परीक्षण परीक्षण किया है। इस मिसाइल के संदर्भ में <clears throat> निम्न कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें से कौन सा कथन सत्य है? यह मध्यम दूरी की हवा से हवा मार करने की मिसाइल है। तो दोस्तों ये मिसाइल मध्यम दूरी की नहीं है, ये लॉन्ग दूरी की। तो यहाँ पर ऑप्शन ये तो हमारा गलत हो गया, ये हमारा बिल्कुल सही, ये हमारा बिल्कुल सही। तो यहाँ पर हमारा टू और three, option B is the right answer. अगला प्रश्न है, देखिए भोपाल गैस त्रासदी के कारण दो से तीन दिसंबर की रात को गिनती देशों, देश के इतिहास में काला दिन के तौर पर होती है। यह त्रासदी के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो जैसे देखिए दोस्तों त्रासदी के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह घटना उन्नीस सौ चौरासी में घटी थी। तो दोस्तों यह घटना जो है बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ चौरासी में ही घटी थी। इस दुर्घटना में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का प्रसार हुआ था, ये भी सही है दोस्तों, ये भी सही है और ये भी सही है मेरे अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर D option one two three सारे ऑप्शन सही हैं। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने निम्नलिखित में से किस राज्य को डिजिटल इंडिया पुरस्कार 2020 प्रदान किया? तो डिजिटल इंडिया दोस्तों पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है बिहार को। बिहार को डिजिटल इंडिया पुरस्कार प्रदान किया गया। तो ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही होगा, क्या है? बिहार।
दसवां क्या है, हाल ही में एडेलगिव हुरुन इंडिया की रिपोर्ट 2020 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020 में सबसे दानवीर भारतीय कौन है? तो सबसे दानवीर भारतीय देखिए अजीज प्रेमजी हैं, ये जो है अपनी संपत्ति का सबसे ज़्यादा हिस्सा जो है दान कर देते हैं। तो सबसे ज़्यादा दानवीर जो है अजीज प्रेमजी है दोस्तों, बहुत ही सराहनीय कार्य करते हैं। बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? देखिए बुद्ध को महापरिनिर्वाण जो है प्राप्त हुआ था कुशीनगर में। तो यहाँ पर ऑप्शन सी है कुशीनगर। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत के महान व्याकरणविद पतंजलि किसके समकालीन थे? तो पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। तो ऑप्शन सी यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल सही होगा। अगला है कि पहली बार भारत पर आक्रमण करने वाला मुस्लिम कौन था? तो सबसे पहले भारत पर किसने दोस्तों आक्रमण किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने। मोहम्मद बिन कासिम के बाद कौन आया था? महमूद गजनवी, फिर आया था मोहम्मद गौरी। तो सबसे पहला कौन था? मोहम्मद बिन कासिम। सी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अगला है कि किस सिख गुरु ने आदि ग्रंथ संकलित किया था? तो किस सिख गुरु ने आदि ग्रंथ जो है संकलित किया था? तो किसने किया था दोस्तों? गुरु अर्जुन देव। यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा। क्या है? गुरु अर्जुन देव। अगला है कि इनमें से किसने भूमि मापांकन की व्यवस्था प्रारंभ की थी? जो भूमि है उसको मापने, मापने की व्यवस्था जो है किसने प्रारंभ की थी? तो दोस्तों फटाफट बताइए अगर आप लोगों को आंसर पता है। यहाँ पर जो शेर शाह सूरी है, शेर शाह सूरी को भूमि से बहुत ज़्यादा लगाव था, तो दोस्तों इसी ने यह जो है व्यवस्था जो है प्रारंभ की थी। अगला है हमारा कि किस वर्ष में ईस्ट इंडिया कंपनी ने रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की पहली संधि की थी? रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की पहली संधि की थी 1809 में। किसने? ईस्ट इंडिया कंपनी ने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान भूमि राजस्व प्रणाली से संबंधित नहीं है? तो कौन सी प्रणाली भूमि राजस्व प्रणाली से संबंधित नहीं है? फटाफट बताइए अगर आप लोगों को पता। हालांकि ये थोड़ा टफ क्वेश्चन, तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा बिल्कुल। दस्तक, हाँ दोस्तों बिल्कुल सही, दस्तक, यहाँ पर सी ही सही होगा। अगला देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना तो सभी को पता होगा, राजा राम मोहन राय ने की होगी दोस्तों। तो यहाँ पर ए हमारा सही होगा, क्या है? राजा राम मोहन राय। अमृतसर के जलियांवाला बाग कुख्यात जनसंख्या किस दिन घटित हुआ? तो देखिए बैसाखी के दोस्तों, बैसाखी वाले दिन जो है अमृतसर हत्याकांड हुआ था। तो बैसाखी कब होती है? 13 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल 1919 को कहाँ पर जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, जहाँ पर जनरल डायर जो था उसने जो है गोली चलाने का आदेश दिया था और बहुत सारे निर्दोष जो है हमारे भाई बहन मारे गए थे।
अगला है सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले लोग थे, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए ही यहाँ पर सही होगा। क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले जो है भारतीय थे। देखिए अगला है कि कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो देखिए गुजरात बिल्कुल सही गुजरती है, झारखंड बिल्कुल सही, असम जी नहीं दोस्तों, असम क्या है, असम नीचे पड़ जाता है थोड़ा भारत के दक्षिणी तट, दक्षिणी की तरफ, तो मिजोरम बिल्कुल सही। तो यहाँ पर one two four, one two four, one two four, one two four, ये ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। क्या हमारा ऑप्शन सी है? वन टू और फोर, वन टू और फोर। अगला है कि वह कौन सा सर्वोच्च पर्वत शिखर है जो पूरी तरह से भारत में स्थित है? जो पूरी तरह से भारत में तो स्थित कौन सा है दोस्तों? यही है हमारा नंदा देवी। भाई नंदा देवी पूरी तरह से भारत में स्थित है, बाकी ये सब कहीं कोई आधा नेपाल में है तो कोई आधा चाइना में है, ठीक है दोस्तों, कोई आधा तिब्बत में है, तो और नंदा देवी पूर्ण रूप से जो हमारा भारत में है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। अगला देखिए निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना से नहीं मिलती है? तो कौन सी नदी यमुना से नहीं मिलती है? सोन नदी यमुना से नहीं मिलती है, बाकी चंबल, बेतवा, केन तीनों यमुना से मिलती है। पश्चिमी विक्षोभ जिस कारण उत्तर पश्चिम भारत में बारिश होते हैं उनका उत्पत्ति स्थल क्या है? तो उनका उत्पत्ति स्थल है दोस्तों भूमध्य सागर, भूमध्य सागर है उनका उत्पत्ति स्थल। देखिए अगला है कि पर्यावरण खेती इको फार्मिंग को नाम से भी जाना जाता है, तो किस, इसका दूसरा नाम क्या है? जैविक खेती, जिसे हम ऑर्गेनिक कहते हैं। पर्यावरण खेती जो है इको फार्मिंग होती है, इसको जैविक खेती के नाम से भी जाना जाता है, तो क्या है? ऑर्गेनिक फार्मिंग। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान स्टील निर्माण से संबंधित है? तो देखिए दोस्तों स्टील निर्माण से कौन सा संबंधित है? झजिया राजस्थान नहीं संबंधित है। बाकी देखिए बर्नपुर में भी स्टील प्लांट है, दुर्गापुर में भी स्टील प्लांट है और जमशेदपुर में भी स्टील प्लांट है। देखिए यहाँ पर नहीं पूछा गया दोस्तों, नहीं तो आदमी सबसे पहले क्या करेगा, नहीं पर नहीं ध्यान देता है, जमशेदपुर झारखंड लगा देगा तुरंत, दुर्गापुर भिलाई लगा देगा तुरंत। लेकिन जो नहीं पूछा गया तो मतलब जहाँ पर नहीं है, झारखंड में क्या है, कोई भी स्टील प्लांट नहीं है झारखंड में। देखिए अगला है हमारा कि भारतीय संविधान को माना गया, तो भारतीय संविधान हमारा क्या है, रूप विधान में संज्ञा और भावना में एकात्मक है। यहाँ पर डी ऑप्शन सही होगा हमारा, रूप विधान में संज्ञा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी समिति ने मूल कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित करने का सुझाव दिया है? मूल समिति को संविधान में जो है सम्मिलित करने का सुझाव किसने दिया? तो स्वर्ण सिंह समिति। यहाँ पर ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल सही होगा दोस्तों। क्या है? स्वर्ण सिंह समिति। अगला है हमारा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? ये दोस्तों बताइए, पॉलिटी का क्वेश्चन है और थोड़ा सिंपल भी है। किसमें होता है? अनुच्छेद छाछठ जो होता है वहाँ उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है। दोस्तों बावन से क्या है, राष्ट्रपति का आर्टिकल शुरू होता है और लगभग बहत्तर तक खत्म होता है। उसी के अंदर उपराष्ट्रपति भी आ जाता है, जिसका चुनाव अनुच्छेद छाछठ के अंतर्गत जो है आता है। अगला है दोस्तों, भारत में भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल में अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल में अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? तो दोस्तों अधिकतम कितने हो सकते हैं? पंद्रह परसेंट होते हैं। लोकसभा की कुल संख्या का पंद्रह परसेंट मंत्रिमंडल में हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज व्यवस्था के तहत ग्राम सभा के सदस्य कौन है? फटाफट बताइए। पंचायती राज है, प्रधानी चुनाव आने वाले हैं, फटाफट बताइए क्या होता है। दोस्तों बहुत सारे लोग यहाँ पर जो है प्रधानी का चुनाव लड़ने की भी तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि दोस्तों सरकार नौकरी देने वाली नहीं है, इसलिए पंचायती राज व्यवस्था के तहत ग्राम सभा के सदस्य कौन है? तो फटाफट आप लोग आंसर बताइए अगर आप लोगों को पता है। तो यहाँ पर क्या है, पंचायत क्षेत्र में मतदाता के रूप में पंजीकृत सभी वयस्क सदस्य जो होते हैं ये हमारे कौन होते हैं, इसके ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। अगला है कि संविधान का बावनवा संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो बावनवा संविधान संशोधन क्या है, दल बदल से संबंधित है। यहाँ पर ऑप्शन हमारा सही होगा, क्या है, ए। अगले क्वेश्चन की बात कर लें तो भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली कौन सी संस्था है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संस्था, सेंट्रल स्टैटिकल जो है ऑर्गेनाइजेशन है, सी एस ओ जो होती है वो हमारी राष्ट्रीय आय का आकलन करती है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। देखिए नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? अगला क्वेश्चन है नाबार्ड, तो देखिए उन्नीस सौ बयासी में नाबार्ड की स्थापना की गई। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्या है दोस्तों, उन्नीस सौ बयासी। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों अपने स्तर से वीडियो शेयर जरूर करते हैं। आपको डेली जो है पचास क्वेश्चनों की सीरीज प्रैक्टिस सेट्स आपको प्रोवाइड कराया जाएगा हमारे चैनल के माध्यम से, और विभिन्न जो है साइंस, गणित पर अनिवार्य विषय का आपको बारी बारी से जो है प्रैक्टिस सेट्स प्रैक्टिस करवाया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप प्रैक्टिस सेट्स करना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, जिससे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले ज़रूर मिल सके। दोस्तों अगला बात कर लेते हैं तो भारत जनगणना 2011 के अनुसार भारत तीसरा सबसे बड़ा अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो देखिए सबसे अधिक आबादी वाला राज्य तो क्या है, तीसरा जो है बिहार है। एक सेकंड दोस्तों, हाँ बिल्कुल सही, बिहार है, बिल्कुल सही। तीसरा है इकोनॉमिक सर्वे किसके द्वारा प्रकाशित होता है? इकोनॉमिक सर्वे किसके द्वारा प्रकाशित होता है दोस्तों? इकोनॉमिक सर्वे होता है हमारा, तो दोस्तों किसके द्वारा होता है हमारा, देखिए यहाँ पर इकोनॉमिक सर्वे, ठीक है, वित्त मंत्रालय द्वारा। C option C is the right answer, वित्त मंत्रालय द्वारा होता है हमारा इकोनॉमिक <coughs> सर्वे जो है।
अगला क्वेश्चन है हमारा ग्रेट बैरियर रीफ एक क्या है? तो ग्रेट बैरियर रीफ एक क्या है? प्रवाल रचना जो है, कोरल जो होती है हमारी वो होती है प्रवाल रचना है ग्रेट बैरियर रीफ। अगला है कि सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तो सर्वाधिक वर्षा फटाफट बताइए दोस्तों, सिंपल क्वेश्चन है। अमेजन बेसिन में जो है जंगल बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं और सर्वाधिक वर्षा वहीं पर होती है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। क्या है? Amazon basin. अगला प्रश्न है कि भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य दोस्तों किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर कर्नाटक जो है सही, बिल्कुल सही होगा, कर्नाटक में है हमारा क्या? भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य कर्नाटक में है। अगला प्रश्न है हमारा, भारत देश का विश्व धरोहर स्थलों में संख्या के आधार पर कौन सा स्थान? तो सबसे ज़्यादा दोस्तों कौन सा स्थान है? सातवां है हमारा, मतलब सातवें नंबर पर भारत में जो है धरोहर स्थल हैं। इकतालीसवां फिजिक्स का क्वेश्चन है, क्या है समय की एसआई यूनिट क्या होती है? तो समय की देखिए दोस्तों एसआई यूनिट हमारी होती है सेकंड, समय को सेकंड में नापा जाता है, एसआई यूनिट होती है। अगला क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? तो कम से कम उसकी ऊंचाई की आधी होनी चाहिए, तब आपको पूरा अपनी शकल दिखे, अपना पूरा जो है प्रतिबिंब दिखेगा, इमेज दिखेगी। अगला है कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जब फटाफट बताइए, सिंपल क्वेश्चन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक ने की थी न्यूट्रॉन की खोज। दोस्तों आप लोग ये कब की थी, कब की थी? तो आप लोग कमेंट सेक्शन में हमें बताइए, अगर आपको पता है कि ये न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने तो की थी, लेकिन कब की थी, तो कमेंट सेक्शन में आप लोग हमें बताइएगा बिल्कुल। निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक मेलिएबल होती है? मेलिएबल कौन सी होती है दोस्तों? सबसे अधिक मेलिएबल होती है हमारी सोना व चांदी। ठीक है दोस्तों। अगला है एंटोमोलॉजी किससे संबंधित है? तो एंटोमोलॉजी संबंधित है हमारी कीट से, जो कीट होते हैं उसको कहते हैं, उसकी स्टडी को कहते हैं एंटोमोलॉजी। दोस्तों कीट की स्टडी को क्या कहते हैं हम? एंटोमोलॉजी। हम्म। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? फटाफट बताइए, तो सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। विटामिन सी का जो है रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। कहाँ पर है एस्कॉर्बिक एसिड? यहाँ पर। तो विटामिन सी क्या है? Ascorbic acid. Option A is the right answer. अगला है कि वह विकल्प, अब देखिए ये तो है तर्क शक्ति है, Reasoning है थोड़ा। तो देखिए वह विकल्प चुने जिसका तीसरे शब्द के साथ ठीक वैसा ही संबंध है जैसा दूसरे शब्द का पहले के साथ है। देखिए रसोई क्या है? प्रशीतक है। स्नान घर क्या होगा? स्नान घर क्या होगा? गीजर होता है। जैसे रसोई में क्या है? प्रतिशत होता है, उसी तरीके से स्नान घर में गीजर होता है गर्म पानी के लिए। दोस्तों क्या होता है? गीजर होता है।
अगला है, यदि किसी कूट भाषा में एम I N D को I am D N रूप में लिखा जाता है तो गेम को क्या लिखा जाएगा? देखिए M I N D reasoning है, थोड़ा लॉजिक लगेगा। एम आई को क्या हो गया? I am हो गया। एन डी का क्या हो गया? डी एन हो गया। उसी तरीके से जी ए का क्या हो जाएगा? ए जी ए जी और एम ई का क्या हो जाएगा? ई एम। तो यहाँ पर ऑप्शन सी दोस्तों बिल्कुल सही होगा। क्या है? A G E M, option B और सॉरी ऑप्शन सी। हाँ ये दोस्तों आप लोग हमें बताइए कि आप लोग हमें करके बताइए कमेंट सेक्शन में कि इसका आंसर क्या होगा, 49 क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, क्योंकि अप्रैल महीने का पहला दिन बुधवार है तो उसी वर्ष में मई माह की पहली तारीख को कौन सा सप्ताह का काउंट करके बताइए फटाफट क्या आएगा। दोस्तों मैं वेट कर रहा हूँ, आप लोग फटाफट बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। अगला और लास्ट क्वेश्चन क्या है? सिलोगिज्म है दोस्तों। देखिए यहाँ पर क्या है कि कथन है कुछ बिल्लियाँ कुछ सिंह बिल्लियाँ, तो देखिए यहाँ पर अगर सिंह माने तो कुछ सिंह बिल्ली हैं, ठीक है। सभी बिल्लियाँ बाघ हैं, सभी बिल्लियाँ बाघ छोटा, कोई बाघ हाथी नहीं है, कोई बाघ दोस्तों क्या है हाथी नहीं है, और सभी हाथी खरगोश हैं, तो सभी हाथी खरगोश हैं। तो यहाँ पर देखिए कथन क्या आया हमारा कि कुछ बाघ सिंह हैं, तो बाघ ये हैं सिंह हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। कोई भी हाथी सिंह नहीं है, ये दोस्तों हम कह नहीं सकते क्योंकि इसका कोई भी रिलेशन नहीं है, कह नहीं सकते। तो यहाँ पर क्या होगा, पहला तो सही हुआ हमारा, कुछ बिल्लियाँ ये भी नहीं कह सकते, चौथा भी नहीं कह सकते। तो देखिए पहला और चौथा अनुसरण करते हैं, तो यहाँ पर डी बिल्कुल हमारा जो है सही आंसर होगा। क्या पहला और चौथा जो है वो अनुसरण करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर हमारी जो है सीरीज ये ख़त्म हुई है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर ऐसी ही आप प्रैक्टिस सेट्स हमारे चैनल के माध्यम से प्रैक्टिस करना चाहते हैं। दोस्तों वीडियो को अपने लेवल से शेयर जरूर कर दें। Thank you friend, जय हिंद, जय भारत।